बहरहाल आज अब ये मान के चलते हैं कि उन सबको, हम जितने भी लोग यहाँ पे इस टाइम पे हैं सबको थोड़ा बहुत astrology का ज्ञान हम है और काफी अच्छे ज्ञानी लोग भी हैं यहाँ पे बीच में। ग्रामर की बात करें तो भृगुनंदी का रूल बड़े सिंपल रूल्स है। पहला रूल है conjunction, conjunction of planet. Bhrigu Nandi कहती है जब कोई प्लैनेट आपस में कंजक्ट होते हैं तो वो एक दूसरे के प्रभाव को लेकर चलते हैं, और ये वैदिक भी कहता है। बट इसके साथ जो वो ऐड करते हैं वो करते हैं ट्राइन। ट्राइन में बैठे प्लैनेट, जो ट्राइन में बैठे प्लैनेट यानी कि सेम डायरेक्शन साइंस में चार डायरेक्शन साइन होते हैं, east, south, west and north. East एक पाँच नौ, साउथ दो छः दस, वेस्ट तीन सात ग्यारह और नॉर्थ चार आठ बारह। तो भृगुनंदी के हिसाब से जो डायरेक्शन साइन में जितने प्लैनेट बैठे हैं वो सारे एक, एक युति के अंदर बैठे हैं। जो प्लैनेट एक युति के अंदर आ जाते हैं वो अपना प्रभाव एक दूसरे के ऊपर छोड़ते हैं, अपना प्रभाव एक दूसरे के साथ मिलकर देते हैं। भृगुनंदी की अपनी मैत्री लिस्ट अपनी है, थोड़ी बहुत मैच करती है वैदिक से, थोड़ा डिफरेंट भी है। तो उसकी जो एनिमी लिस्ट और फ्रेंडली लिस्ट है उसका काफी ज्यादा इफेक्ट पड़ता है भृगुनंदी के कॉम्बिनेशंस में। भृगुनंदी के अंदर दो और बारह का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। एक प्लैनेट जो हमसे आगे है, एक प्लैनेट जो पीछे है, उसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। आगे वाले प्लैनेट की खूबियों को वो प्राप्त करना चाह रहा है। आगे वाला प्लैनेट पहले पीछे वाले को पा करके आया है। जो दो दूसरे भाव में जो प्लैनेट है अपने से दूसरे भाव में प्लैनेट बैठा हुआ पहले वाले भाव को कनेक्ट करने की कोशिश करेगा तो उसके फलों में परिवर्तन आएगा। कैसा आएगा ये हम चेक करेंगे ड्यूरिंग दी जर्नी। और पीछे वाले का इफेक्ट पड़ता है उसके ऊपर, पीछे वाले का इफेक्ट थोड़ा कंपैरेटिवली कम पड़ता है, बट आगे वाले का इफेक्ट बहुत ज्यादा पड़ता है। ये तो हो गई कंजक्शन की बात। भृगुनंदी के, के अनुसार अपोजिट डायरेक्शन साइन में बैठा हुआ प्लैनेट उसको इन्फ्लुएंस करता है। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई ट्राइन ऑफ साउथ है तो trine of north are influencing to the trine of south and trine of north influencing to south and south is influencing to the north. तो एक दूसरे को प्लैनेट इन्फ्लुएंस करते हैं ट्राइन में बैठे हुए प्लैनेट, अगर अपोजिट डायरेक्शन साइंस में आ जाते हैं। वो इन्फ्लुएंस है, वो युति नहीं है। There is a difference. तो इन्फ्लुएंस के अंदर अपोजिट डायरेक्शन साइन में जब आते हैं तो एक से अपने से सातवां प्लैनेट भी काउंट हो जाता है बाय डिफॉल्ट। जब आप युति बनाएंगे तो आपको दिखाई देगा वो, दैट इज काउंटेड देयर। और एक सबसे इंपॉर्टेंट रोल आता है भृगुनंदी के अंदर, सबसे इंपॉर्टेंट रोल आता है भृगुनंदी के अंदर, that is change of राशि। चेंज ऑफ राशि का यहाँ पे मतलब ये हुआ, जब राशि परिवर्तन, जिसको हम वैदिक में बोलते हैं, राशि परिवर्तन अगर हो जाता है तो भृगुनंदी के अंदर राशि परिवर्तन का बहुत महत्वपूर्ण रोल होता है। बिकॉज भृगुनंदी का ग्रामर कहती है कि जब राशि परिवर्तन किसी दो प्लैनेट में होगा तो वो दोनों प्लैनेट अपनी जगह को छोड़ के दूसरी जगह से भी इफेक्ट देंगे। लेट अस अज्यूम शनि और गुरु में राशि परिवर्तन हो गया अगर यहाँ पे, तो शनि गुरु की जगह पे भी बैठ के अपना रिजल्ट देगा और गुरु शनि की जगह बैठ के भी अपना रिजल्ट देगा। और ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल बन जाता है ग्रामर के पर्सपेक्टिव से, क्योंकि ग्रामर के रूल इसको लगाने से बहुत सारे परिवर्तन आ जाते हैं। भृगुनंदी कुछ चीजों में बहुत अच्छा काम करती है जो बाकी astrology इतना स्ट्रांगली उसको रिलेट नहीं कर पाते। वैदिक के अंदर ट्रांजिट की बात आती है, लेकिन भृगुनंदी बेस्ड ही ट्रांजिट पे है। सो जो पूरा ट्रांजिट का चक्कर होता है, उस ट्रांजिट का चक्कर पे कैसे अप्लाई करना है भृगुनंदी में, ये सबसे ब्यूटीफुली उसके अंदर बताया। उसकी कुछ सैंपल्स आज हम करेंगे भी। और ट्रांजिट के अंदर चार इंपॉर्टेंट प्लैनेट सबसे ज्यादा होते हैं, सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, जो चार बड़े ट्रांजिट्स हैं, गुरु, शनि, राहु, केतु, ये, ये बड़े ट्रांजिट्स हैं। इनका ट्रांजिट सबका वन ईयर प्लस पे चलता है। Transits you all are aware, नहीं तो हम समझ लेंगे आगे जाके। ये चारों ट्रांजिट अपने अपने समय पे जब ट्रांजिट करेंगे तो इंसान के जीवन की गतिविधियों को बदलाव लेके चलेंगे। साथ में प्रोग्रेशन, ना शनि और गुरु का प्रोग्रेशन वह तो इंपॉर्टेंट प्रोग्रेशन है। भृगुनंदी एक ऐसा सिस्टम डिजाइन है जो प्रोग्रेशन से स्ट्रांगली कनेक्ट करता है और वो प्रोग्रेशन पे ही चलता है। मैं बाकी डिटेलिंग बात करूंगा आपसे कि क्या-क्या चीज हम कवर करेंगे जब हम, अ, कोर्स के कंटेंट डिटेल में चलेंगे तब बात करेंगे। बट ये इंपॉर्टेंट कुछ टूल्स है जो भृगुनंदी के अंदर बहुत ही अच्छे से दर्शाते हैं और उनके ऊपर कार्य हमारा डिपेंड करता है भृगुनंदी के अंदर। आज हम बात करते हैं भृगुनंदी के अंदर कुछ ट्रांजिट्स के ऊपर बात करते हैं, शनि और गुरु के ट्रांजिट्स पे और कुछ और रूल्स के ऊपर बात करते हैं। उससे पहले कारक तत्व कॉमन सी बात है, सबको पता ही है, वैसे तो नहीं भी पता तो भी एक बार रिवाइज कर लेते हैं। जैसे सूर्य फादर का और बेटे का, दोनों का कारक भृगुनंदी में माना गया। सूर्य फादर और, और बेटा, नेम फेम मान सम्मान, राइट साइड की आई साइड, इन सबका भृगुनंदी में माना गया। और भी बहुत सारे कारक हैं, हम बहुत चार पांच कारकों की बात की है फिलहाल। जैसे चंद्रमा मदर का, ट्रैवल का, पानी का और लेफ्ट साइड की आई साइड। मंगल की बात करें तो भृगुनंदी में मंगल हस्बैंड के कार से कनेक्ट करता है और सेकंड यंगर ब्रदर को कनेक्ट करता है। ब्लड, दांतों को, मशीनरी, किचन, इनको मंगल कनेक्ट करता है। बुध की बात करें तो younger brother, education, girlfriend, boyfriend, business, land, property, ठीक है, स्टडी, स्टडीज से रिलेटेड एक्टिविटीज, एजुकेशन, इनको बुध रिलेट करता है भृगुनंदी के पर्सपेक्टिव से। गुरु की बात करें तो गुरु सेल्फ जातक है, जातक सेल्फ है, ठीक है। तो जीव कारक गुरु को रिलेट करता है, आत्म कारक सूर्य को रिलेट करता है, कर्म कारक शनि है यहाँ पे। जीव कारक बृहस्पति खुद है, बृहस्पति, ठीक, टीचर, फैट, प्रेस्टेज, मान सम्मान, बृहस्पति खुद अपनी जितने अपने से स्वयं से जितनी भी एक्टिविटीज होंगी सारी बृहस्पति को रिलेट करेंगे। शुक्र वाइफ का कारक, कई लोग शुक्र को लेडीज के लिए सेल्फ का कारक मानते हैं, ऐसा कहीं पे रावजी साहब जी ने नहीं लिखा।